नमस्कार साथियों, मैं हूं अभिनव तुषांशु पांडे और Abhipsa की पूरी टीम की तरफ से आप सभी का एक बार फिर से स्वागत है। तो मैं आपको आपकी जानकारी के लिए बता दूं कि कक्षा 12वीं की भौतिकी विषय के लिए हम आपको परीक्षा की तैयारी करा रहे हैं। इसके अलावा सारे विषयों पर 10वीं और 12वीं दोनों बोर्ड के लिए सारे विषयों पर कक्षाएं हमारी उपलब्ध हैं आप लोगों के लिए यूट्यूब पर। तो यदि आप जो है अभी तक इस चैनल के सब्सक्राइबर नहीं हैं तो जल्दी से चैनल सब्सक्राइब कर लीजिए, और अगर आप जो है एडिशनल मटेरियल चाहते हैं तो हमारे एप्लीकेशन में आइए जो कि प्ले स्टोर पर फ्री में उपलब्ध है, और वहां आपको एग्जाम सीरीज मिशन 2023 मिल जाएगा। वहां पर हमारे वीडियोस, इसके साथ साथ जो है हमारे डेडिकेटेड कंटेंट जो है आपको मिलेंगे, माइंड मैप मिलेगा, उसके बाद में शॉर्ट नोट्स मिलेंगे, जिससे जो है आपकी तैयारी हो जाएगी पुख्ता। अच्छा, हम लोगों ने भूचुंबकत्व एवं चुंबकीय पदार्थ के बारे में चर्चा शुरू की थी। हमारे चर्चा के विषय में चुंबक, उसके गुणधर्म, उसके बाद में चुंबक के जो है गुणधर्म के बाद में कूलम का नियम, और कूलम के नियम के बाद में चुंबकीय क्षेत्र के गुणधर्म के बारे में हम लोगों ने चर्चा कर ली है। आज हमारी चर्चा का विषय है चुंबकीय क्षेत्र की तीव्रता। चुंबकीय क्षेत्र की तीव्रता जिसको हम बी से प्रदर्शित करते हैं, तो ये चुंबकीय क्षेत्र की तीव्रता आखिर होती क्या है। और इससे पहले यदि हम बात कर लें कि विद्युत क्षेत्र की तीव्रता ई, तो जो है आपको बहुत अच्छे से समझ में आ जाएगा। ई को हम लोगों ने किस प्रकार से परिभाषित किया था? ई को हम लोगों ने परिभाषित किया था विद्युत बल दो आवेशों के बीच में और जो है बटा क्यू यानी प्रति एकांक आवेश लगने वाले बल के मान को हम चुंबकीय क्षेत्र कहते हैं। सिर्फ बिल्कुल इसी के तरीके से जो है यदि हम चुंबकीय क्षेत्र की तीव्रता को परिभाषित करने का प्रयास करें तो हमें पता चलेगा बी बराबर होता है F बटा M, और जहां जो है M क्या है, ये ये जो है एक काल्पनिक एकांक एकांक उत्तरी ध्रुव का ध्रुव प्राबल्य है। तो इस प्रकार से हमें चुंबकीय क्षेत्र की तीव्रता के बारे में पता चल गया। लेकिन ज़्यादा अच्छी परिभाषा क्या होगी, तो ज़्यादा अच्छी परिभाषा ये होगी कि चुंबकीय क्षेत्र की तीव्रता जो है वह किसी भी स्थान पर गुजरने वाले फ्लक्स प्रति एकांक क्षेत्रफल में गुजरने वाले फ्लक्स फ्लक्स चुंबकीय फ्लक्स के जो है प्रति एकांक क्षेत्रफल से गुजरने वाले चुंबकीय फ्लक्स के बराबर होती है। इसका मतलब ये है, अब चुंबकीय फ्लक्स का जो है जो इकाई होती है वो क्या होती है, वेबर होती है, वेबर, ठीक है। तो वेबर और यहाँ जो है क्षेत्रफल होता है मीटर का वर्ग, तो हमको इसकी इकाई भी पता चल गई कि वेबर मीटर का वर्ग हो जाएगा। और इसी को जो है हम चुंबकीय क्षेत्र की तीव्रता को हम एसआई यूनिट में टेस्ला के नाम से भी जानते हैं, टेस्ला के नाम से भी जानते हैं। अब आपको कमेंट सेक्शन में क्या बताना है, इसका जो सीजीएस यूनिट होता है, सीजीएस एस यूनिट होता है, सी जी एस इकाई जो होती है वो क्या है और इसे हम किस तरीके से उपयोग कर सकते हैं। ठीक है, तो अब चुंबकीय क्षेत्र की तीव्रता हम लोगों ने कैसे डिफाइन की है कि भाई किसी भी प्रति एकांक क्षेत्रफल से गुजरने वाली चुंबकीय बल रेखाओं की जो संख्या होती है हम उसे जो है क्या कहते हैं, हम उसे जो है चुंबकीय फ्लक्स कहते हैं। और किसी भी स्थान विशेष में जो चुंबकीय फ्लक्स है वो प्रति एकांक क्षेत्रफल कितना है उसे ही हम चुंबकीय क्षेत्र की तीव्रता से प्रदर्शित कर सकते हैं। ठीक है, अब यहाँ तक बात हो जाने के बाद में हम अगली बात क्या करेंगे कि चुंबक जो है हमेशा हमको पता है कि चुंबक हमेशा द्विध्रुव के रूप में दिखाई देता है। हम लोगों ने क्या देखा है कि हम अगर एक धारावाही लूप ले लेते हैं तो उसके केंद्र में भी यदि हम जो है चुंबकीय क्षेत्र की तीव्रता निकालना चाहें तो हमें क्या दिखाई देगा, हम जो है दाएं हाथ का नियम उपयोग करेंगे तो हमको उसके केंद्र पर यहाँ से जाती हुई अंदर की ओर जाती हुई चुंबकीय बल रेखाएं दिखाई देंगी। लेकिन अगर हम लोगों ने इसको जो है दूसरी दिशा से देखने का प्रयास किया जहाँ धारा का मान उलट है, तो हमें जो है यहाँ पर देखिए चुंबकीय बल रेखाएं जो है बाहर की ओर आती हुई दिखाई देंगी। मतलब जो है अगर एक आवेश भी गतिमान है तो उसके दोनों ओर हमें चुंबकीय क्षेत्र दिखाई देता है और इस प्रकार से चुंबक हमेशा द्विध्रुव के रूप में हमें दिखाई देता है। अब द्विध्रुव आघूर्ण क्या होता है, तो भाई जैसे जो है हम लोगों ने चुंबकीय विद्युत द्विध्रुव के लिए जो है द्विध्रुव आघूर्ण देखा था और ये था टू क्यू एल, ये क्या था टू क्यू एल जो कि पी से हम लोग प्रदर्शित कर रहे थे और ये इलेक्ट्रिक था यानी विद्युत के लिए था। तो उसी तरीके से यदि हम कहें कि यहाँ पर जो है जो ध्रुव प्राबल्य है उसका मान हम ले लेते हैं एम और इसकी इसकी जो प्रभावी लंबाई है उसे हम टू एल ले लेते हैं, तो हमें ध्रुव विद्युत द्विध्रुव आघूर्ण कितना मिलेगा, पी एम बराबर टू एम एल, और ये जो है विद्युत द्विध्रुव आघूर्ण हो जाता है। यदि हम धारावाही चालक के बारे में बात करेंगे तो हम लोगों ने पहले भी देखा है और ये होता है पी एम का मान मतलब द्विध्रुव आघूर्ण का मान होता है एन आई ए। इसमें जो है एन जो है कुल मिला के चक्करों की संख्या, आई मतलब प्रवाहित धारा का मान और ए मतलब होता है उसका जो है क्षेत्रफल। तो इस तरीके से हम लोगों ने द्विध्रुव आघूर्ण के बारे में भी जान लिया। आगे देखते हैं, यदि किसी एक समान चुंबकीय क्षेत्र में हमें चुंबकीय द्विध्रुव मिल जाता है तो अब क्या होता है। देखिए बात ये होता है होती है कि हमें पता है कि B बराबर B बराबर ये होता है F बटा M।
एफ बटा एम। यहाँ एम क्या है, यहाँ चुंबकीय ध्रुव प्राबल्य है, और एफ क्या है, ये चुंबकीय बल है। अब यदि हम मान लें कि इस जगह पर जो है ध्रुव प्राबल्य एम है और यहाँ पर जो है हम लोगों ने एक समान चुंबकीय क्षेत्र बी रखा हुआ है, तो यहाँ आपको एक बल दिखाई देगा और ये हो जाएगा एफ बराबर एफ बराबर एम बी। और उसी तरीके से यहाँ पर आपको विपरीत दिशा में दूसरा बल दिखाई देगा और ये भी हो जाएगा एफ बराबर एम बी। अब ये दोनों बल जो है क्या हो रहा है, विपरीत दिशाओं पर लग रहे हैं, और विपरीत दिशाओं में लगने वाले इन बलों के कारण आपको एक बल आघूर्ण यानी कि टॉर्क दिखाई देगा। और ये जो टॉर्क होता है वो क्या होता है, ये होता है बल गुणा लंबवत दूरी डी। अच्छा, लंबवत दूरी यहाँ पर जो है हम इसको थीटा मान लेते हैं, तो ये लंबवत दूरी ये हमारा डी हो जाएगा। और इस डी के लिए जो है अगर हम इसकी लंबाई मानते हैं टू एल, तो ये जो है इसकी जो है लंबाई अगर टू एल मान लेते हैं तो हमको जो है डी का मान मिलेगा डी बराबर two L sine theta, D L D बराबर टू एल साइन थीटा। अब जो है यहाँ पर लगने वाला बल क्या है, एफ बराबर एफ बराबर एम बी, और इस तरीके से कुल मिला के जो बल आघूर्ण लगने वाला है टॉर्क, ये हो जाएगा एफ डॉट नहीं एफ क्रॉस डी, और यहाँ से जो है हमको मिल जाएगा M B two L sine theta, या फिर हमको यहाँ पर टॉर्क दिखाई देता है। देखिए टू एल और एम को मिला के गुणा करने से हमको क्या मिलेगा, यहाँ पर जो है हमको मिलेगा टू एम एल बराबर पी एम, तो यहाँ हो जाएगा टॉर्क हो जाएगा पी एम गुणा बी साइन थीटा, या हम फाइनली इसको बोल सकते हैं कि ये जो टॉर्क होता है ये होता है पी एम क्रॉस बी, और ये एक सदिश राशि है। ठीक है, तो इससे जो है हमको यहाँ पर क्या पता चल गया कि भाई किसी भी एक समान चुंबकीय क्षेत्र में यदि हम एक चुंबकीय द्विध्रुव को रख दें तो उस पर हमें बल आघूर्ण का अनुभव होगा। इस बल आघूर्ण के चलते जो है हमको वहाँ पर कुछ किया हुआ कार्य भी दिखाई देगा। अब किया गया कार्य क्या होता है भाई, हमको पता है डी डब्ल्यू एक छोटा सा किया गया कार्य, ये किसके बराबर होता है, ये जो है होता है डी, हाँ तो ये होता है टॉर्क और गुणा थीटा, या डी थीटा ले लेते हैं। तो इस तरीके से जो है हमको यहाँ पर मिलेगा। अब यहाँ जो है अगर हमको कुल मिला के किया गया कार्य करना है तो इसको हमको समाकलन करना पड़ेगा। तो आप देखिए डी डब्ल्यू बराबर टॉर्क गुणा डी थीटा, और यहाँ पर जो है कुल मिला के समाकलन करेंगे। अच्छा, थीटा में जो है हम थीटा का मान थीटा वन से थीटा टू ले सकते हैं। अब यहाँ पर क्या होगा, तो ये हमको पता है ये होता है पी बी और साइन थीटा और यहाँ पर डी थीटा, और इस तरीके से इसका अवकलन करने पे पी और बी को बाहर निकाल लेते हैं और यहाँ मिल जाएगा समाकलन साइन थीटा डी थीटा, या इसी का मान हो जाएगा पी बी और यहाँ पर हो जाएगा कॉस थीटा। अच्छा, हम लोगों ने जो है इसके लिए लिमिट क्या डाल के रखी है, यहाँ पर लिमिट थीटा वन से थीटा टू अगर हमारे पास में है तो यहाँ हो जाएगा टोटल वर्क का मान हो जाएगा पी बी पी बी और यहाँ पर हो जाएगा कॉस थीटा वन ऋण कॉस थीटा टू, ठीक है। अच्छा, यहाँ पर देखिए साइन थीटा का कॉस थीटा होता है और कॉस थीटा का समाकलन जो है, हाँ साइन थीटा का माइनस कॉस थीटा होता है, तो माइनस यहाँ पर लगा देंगे। अब जो है यहाँ हम लोग क्या देखेंगे कि ये जो प्रारंभिक स्थिति है इसे हम अगर इस स्थिति में माने, मतलब लंबवत माने, थीटा का मान नब्बे अंश ले लेते हैं और अंतिम स्थिति जो है हम कुछ भी रखें तो हम यहाँ पर कार्य की गणना कर सकते हैं। अगली बात ये भी है कि इसमें जो है इस चुंबक को एक समान चुंबकीय क्षेत्र में घुमाने में जो भी किया गया कार्य है वह उसकी स्थितिज ऊर्जा के रूप में उसमें संचित हो जाता है, इसलिए हम स्थितिज ऊर्जा की बात भी यहीं से कर सकते हैं। इस प्रकार से हम लोगों ने कुछ चीज़ें सीखी, आगे और भी बातें हैं जो हम सीख पाएंगे। तो मिलते हैं अगले वीडियो में और तब तक के लिए धन्यवाद।